जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Ahamad Technology पे। इस वीडियो में M4-R5 के क्वेश्चन पेपर पर डिस्कस करेंगे जो 2022 में हुआ था। सुबह से बच्चों के कमेंट भी आ रहे हैं कि सर M4 का भी डिस्कस करा दें, सॉल्व करा दें। तो इस वीडियो में M4-R5 का क्वेश्चन पेपर हम सॉल्व करेंगे। सुबह से टाइम नहीं मिला था, सुबह दो वीडियो अपलोड करी थी, उसके बाद अब मैं वीडियो आपके लिए अपलोड कर रहा हूँ। तो इसमें ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन पर आप देख ले पहले क्या है, कौन सा प्रोटोकॉल लाइट वेट है ये आपसे पूछा है, ठीक है। ऑप्शन नंबर पे ए पे है आपका MQTT, B पे है HTTP, C पे है COAP और डी पे है आपका SPI। चारों की फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, इसमें से मुझे लगता है कि एक फुल फॉर्म तो आपके एग्जाम में जरूर पूछ ली जाएगी, तो ये सारी ही फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि वीडियो के बीच में और शुरुआत में ही बस मैं एक बार बोलता हूँ, आगे मैं आपसे ना लाइक को बोलूँगा ना शेयर को और ना ही सब्सक्राइब के लिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन पे पूछा है MQTT की क्या होती है, मैसेज क्यूइंग टेलीमेट्री ट्रांसपोर्ट, इसकी फुल फॉर्म होती है। इस बी की होती है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, और सी नंबर पे क्या होती है कॉन्स्टेंट एप्लीकेशन प्रोटोकॉल, और SPI की क्या होती है सीरियल पेरिफेरल इंटरफेस। तो चारों की फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, इनको आप नोट डाउन करके रख सकते हैं, एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, यहाँ से पूछी जा सकती है। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए MQTT, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। एक आपका लाइट वेट प्रोटोकॉल है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो पे है कौन सा उपकरण गैसों या तरल को मापता है, उपकरण है ये आपसे पूछा है, which is which device measure gas और लिक्विड। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, प्रेशर सेंसर हो जाएगा या टेम्परेचर सेंसर हो जाएगा या टच सेंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर क्या होने वाला है, तो ये आपसे पूछा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B pressure sensor, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा option number B. Question number third पे है आपका ESP eight two double six क्या है, तो ये आपका एक वाईफाई मॉड्यूल होता है, ये आपको मैंने बताया भी था, अगर आपने चैप्टर वाइज वीडियो देखी होगी तो उसमें बताया भी था इसके बारे में, ये वाईफाई मॉड्यूल होता है, ऑप्शन नंबर ही सही आंसर हो जाएगा। फोर नंबर पे है डैश में दो अलग अलग धातुएं होती हैं जो दो बिंदुओं पर जुड़ी होती हैं, क्या उसको बोलते हैं, ये आपसे पूछा है। थर्मिस्टर बोलते हैं, रेजिस्टेंस थर्मीटर बोलते हैं, या थर्मोकपल बोलते हैं, सेमीकंडक्टर आधारित सेंसर बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या सही आंसर होगा ये आपसे पूछा है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी थर्मोकपल, इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। फाइव नंबर पे है IoT setup में डैश एप्लीकेशन श्रेणियों के साथ स्मार्टफोन का उपयोग किया जा सकता है। Smartphone can be used in IoT setup with dash application categories, इसका क्या सही आंसर होने वाला है। तो इस क्वेश्चन नंबर फाइव का आपको क्या लगता है दोस्तों, दो होगा, तीन, चार या पाँच, बताएं, सोचिए क्या आंसर हो सकता है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी फोर, ठीक है ना, फोर एप्लीकेशन श्रेणियों के साथ। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे है कौन सा IoT डिवाइस के लिए खतरा है, वायरस, प्राकृतिक आपदा, शूफिंग, तो सभी आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ the above, उपरोक्त सभी, डी सही आंसर हो जाएगा। सेवन नंबर पे है किसी विशेष स्थिति में वस्तु को बुद्धिमान तरीके से, तो इसका तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर है इंटेलिजेंस, ठीक है ना, बुद्धिमान की बात आए तो इंटेलिजेंस, इसका बिल्कुल आप सही आंसर कर सकते हैं।
क्वेश्चन सेम भी रिपीट होते हैं एग्जाम में, तो क्वेश्चन पेपर सभी लगा लें जो आपसे पहले हुए हैं। 2000 जब से आपका M1-R5 का न्यू पैटर्न लागू हुआ है, क्योंकि पहले आर फोर था अब आर फाइव है, तो जब से आर फाइव लागू हुआ है उस सारे क्वेश्चन पेपर लगा लें, बहुत आपको हेल्प वहाँ से मिलने वाली है। जो बच्चा लगा लेगा और एग्ज़ाम देने जाएगा वो उसको काफ़ी अच्छा वो महसूस करेगा एग्ज़ाम में, ठीक है। बाकी आप देख लें आपको लगाने हैं या नहीं लगाने हैं। क्वेश्चन नंबर एट पे है, कौन से एक विशिष्ट आईओटी सिस्टम में संपत्ति नहीं है? आईओटी डिवाइस, गेटवे, एप्लीकेशन, कौन सा इसमें सही आंसर होगा? 1.8 में आपसे पूछा है, तो इसका हो जाएगा संपत्ति नहीं है तो सही सारे ही हैं, तो इसका हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, ठीक है, डी सही आंसर हो जाएगा। नाइन पे है कम्युनिकेशन का नॉन स्टॉप डैश है, पेपर है, प्रोसेस है, प्रोग्राम है या प्लान है। 1.9 में क्या हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा आपका प्रोसेस, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस पे है आपका कोर एलिमेंट डैश द्वारा संचालित होता है, P double S, S double S, I double S, या इसमें बी नंबर पे है आपका आईओटी सर्विस प्रोवाइडर। इसका सही आंसर क्या होने वाला है? पास और ये जो सास लिखा है इन सभी की फुल फॉर्म काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Software as a service, C का तो फुल फॉर्म मैंने आपको बता दिया है, software as a service C number का फुल फॉर्म होता है, लेकिन पास का फुल फॉर्म क्या होता है और आई ए डबल एस का फुल फॉर्म क्या होता है, सभी को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बतानी है, ठीक है। सी नंबर का बता दिया है सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर दस का हो जाएगा आपका option number B, IoT service provider, ठीक है, बी नंबर का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ये आपके दस MCQ आते थे पहले, अब दस ट्रू फॉल्स हैं। इसमें देखिए आपको कितना आता है और कितने आप सही कर पाते हैं। 2.1 पे है उत्पाद लॉजिस्टिक्स में आर एफ आई डी के उपयोग से लॉजिस्टिक्स की सूचना स्वतः प्राप्त की जा सकती है। इस क्वेश्चन का आंसर ट्रू करेंगे या फॉल्स करेंगे, ये आपसे पूछा है, तो इसका कर देंगे हम दोस्तों ट्रू, ठीक है। दूसरे नंबर पे आईओटी एक प्रतिमा नहीं है जिसमें पर्यावरण में सर्वव्यापी उपस्थिति शामिल हो, इसका तो फॉल्स ही लग रहा है। यहाँ पर क्या है, प्रतिमान नहीं है, तो इसलिए हो जाएगा ऑप्शन फॉल्स हो जाएगा। थ्री पे है एस एल ए की फुल फॉर्म क्या है, सर्विस लेवल एग्रीमेंट है या नहीं, ये आपसे पूछा है, तो एस एल ए की full form service level agreement ही होती है, ये हो जाएगा आपका ट्रू। फोर नंबर पे है M Q T T protocol is used in G S N, यानी आपका जो M Q T T protocol है वो जी एस एन में उपयोग होता है, तो ये फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। फोर वाला आपका फॉल्स हो जाएगा। फाइव नंबर पे क्या है, बिल्ड और लूप आर्डिनो I D E के दो फंक्शन हैं। 2.5 में आपके क्या आप सोचते हैं ट्रू करेंगे या फॉल्स करेंगे? 2.5 ये भी आपका फॉल्स ही हो जाएगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या लिखा है, लिंक स्ट्रीम डेटा की मुख्य विशेषताओं में से एक लाइव स्ट्रीमिंग नहीं है, या स्ट्रीमिंग है, सॉरी स्ट्रीमिंग है पूरा है। Two point six, two point six का जी हम करेंगे क्या, इसको ट्रू करेंगे। सेवन पे है आईओटी, स्मार्ट डिवाइस सेंसर और एक्चुएटर का एक नेटवर्क है जो एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर सकता है। Two point seven, two point seven का अभी आपका ट्रू ही हो जाएगा। एट नंबर पे पारस्परिक संचार एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें केवल मौखिक और गैर मौखिक संदेश भेजा जा सकता है। मौखिक और गैर, गैर मौखिक बोला है, only sending verbal and non verbal message, तो ये आपका फॉल्स हो जाएगा टू पॉइंट एट, ठीक है। टू पॉइंट नाइन पे है प्रभावी संचार प्रबंधक के अपने समय के उपयोग से संबंधित नहीं है। टू पॉइंट नाइन का भी आपको क्या करना है, फॉल्स ही करना है, ठीक है। नोट बोला है, नोट आप यहाँ पे गौर से करें। टी सी पी I P जो होता है transmission control protocol, internet protocol, is a four layer module where O S I has seven layer. कहने का मतलब जबकि ओ एस I में सात परतें होती हैं और टी सी पी I P में आपकी चार ही लेयर होती हैं, चार ही परतें होती हैं, तो ये आपका ट्रू हो जाएगा। लेकिन सितंबर दो हज़ार इक्कीस में जो एग्ज़ाम होता है O level का, उसमें पूछा था कि टी सी पी I P में कितनी लेयर होती हैं, उसमें चार ऑप्शन में ही नहीं था। आपको बता दूं उसमें ऑप्शन में था छः, पाँच और तीन और एक सात ऑप्शन में था शायद। तो T C P I P में बच्चे कंफ्यूज हैं कि अब क्या लगाएं, चार तो ऑप्शन में ही नहीं है और हमने चार ही पढ़ा है और आंसर भी चार ही है। तो उसमें अगर उस कंडीशन में ऐसा क्वेश्चन आ जाए और ऑप्शन में ना हो तो आप पाँच उसमें कर सकते हैं, ठीक है, कम ना करें, पाँच कर सकते हैं। हो सकता है कोई और लेयर हो, उसके बारे में बताऊंगा क्यों होता है ऐसा। तो इसका अभी जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ट्रू इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। थ्री नंबर पे मैचिंग दिए गए हैं। सबसे पहले आप इन ऑप्शनों को पढ़ लिया करें एग्जाम में, लेकिन अब तो ये आएंगे नहीं तो अब क्या फ़ायदा। अब इसका आंसर देख लेते हैं। I O T application, I O T application ही लिखा है तो इसको किस पे मिलाना है सोचे। Sensor protocol, actuator, cloud services and layer, B number पे एल सी डी है, सी पे आपका सेफ गार्ड से जुड़े उपकरण, remote dashboard, network gateway analytics, data storage और सिक्योरिटी शामिल। इसका क्या आंसर होगा? स्वास्थ्य सेवा, आईओटी एप्लीकेशन क्या स्वास्थ्य सेवा पे जाएगा? इसका आईओटी थ्री पॉइंट वन का हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ई, आईओटी स्वास्थ्य सेवा, ठीक है ना, health service, health care. IoT architecture, sensor protocol, actuator, cloud services and layer three point two, इसका हो जाएगा आपका option number A. Arduino integrated development environment three point three, इसका मिलाएंगे आप क्रॉस प्लेटफॉर्म एप्लीकेशन जो सी और सी प्लस प्लस के फंक्शन में लिखा गया है, तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर जे, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो।
ठीक है, इसका मिला देंगे आप जे नंबर पे। 3.4 में है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, देखिए कहाँ लिखा है एलसीडी, एलसीडी इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी, तो इसका मिला देंगे बी पे, ठीक है। लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले एलसीडी की फुल फॉर्म होती है, इस तरीके से पूछता है। और अब देखिए ये मैचिंग में एलसीडी की फुल फॉर्म पूछी है, अब इसको सोल्व करने का आपका ये हो गया, अगर एलसीडी की फुल फॉर्म पूछे और चार ऑप्शन देगा तो कंफ्यूज नहीं होंगे आप। यहाँ आपने यहाँ पे फुल फॉर्म देख लिया लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले, और तो क्या ये क्वेश्चन रिपीट नहीं होगा, सौ परसेंट रिपीट होते हैं ये क्वेश्चन। जो बच्चा ये क्वेश्चन पेपर नहीं लगा रहे हैं, नहीं सोल्व कर रहे हैं, बहुत अपना नुकसान कर रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूँ। आप कुछ भी पढ़ के जाइए एग्जाम में, आपने पूरी बुक पढ़ लिया, पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लिया, लेकिन आपने क्वेश्चन पेपर नहीं लगाए हैं तो ऐसा समझे कि आपने मतलब क्या छोड़ दिया है, ठीक है। जो बच्चे लगा रहे हैं उनको फ़ायदा होने वाला है, जब एग्जाम दे के आएंगे उनसे आप मिल लेना, पूछ लेना। 3.5 पे आईओटी सिक्योरिटी क्या है, 3.5 आईओटी सिक्योरिटी आपको दिख तो रहा होगा ना, दिख रहा है आपको आईओटी सिक्योरिटी। 3.5 पे आपको क्या लगाना है, सेफ गार्ड से जुड़े उपकरण, 3.5 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी पे चला जाएगा। आईओटी कनेक्टिविटी मॉडल्स 3.6 का क्या आंसर होने वाला है, 3.6 का device to device, device to cloud और डिवाइस टू गेटवे, ठीक है। ये बताया था, अगर आपने उसकी वीडियो देखी होगी चैप्टर वाइज जो पढ़ाया। आईओटी कनेक्टिविटी मॉडल्स आपका चला जाएगा किस नंबर पे, के नंबर पे चला जाएगा, ठीक। 7 नंबर पे लिखा है आईओटी इकोसिस्टम क्या है बताएं, आईओटी इकोसिस्टम 3.7 इसका क्या आंसर होने वाला है, इसका क्या answer, analytics, remote dashboard, network gateway, analytics, data storage, इसका भाई डी हो जाएगा सही आंसर, ठीक है। आईओटी इकोसिस्टम डी नंबर पे चला जाएगा। और आईओटी लेवल्स किस पे जाएगा, 3.8, ऑप्शन पढ़ लें, स्वास्थ्य सेवा हो गया है, level 1, level 2, IoT level तो इस पे लग रहा है 3.8 का एफ पे लगा रहे हैं जी बिल्कुल, ये हो जाएगा आपका एफ नंबर पे। एम्बेडेड सी लैंग्वेज 3.9 का क्या आंसर होने वाला है, 3.9 का हो जाएगा आपका embedded C language micro controller program करें, इसको हो जाएगा जी नंबर पे मिला दें। और 10 में पूछा है आईओटी में एलडीआर क्या है, आईओटी में एलडीआर क्या हो जाएगा, लाइट आधारित उपकरण हो जाएगा, एल नंबर मिला दें तो कोई ऑप्शन ही नहीं बच रहा है, तो यही हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर है, लाइट आधारित उपकरण, ठीक है। लोड आधारित मत कर देना, एम मत कर देना, एल सही आंसर हो जाएगा। ये आपके मैचिंग हुए, मिला लेना, कोई गलत बताया हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हो सकता है कुछ मिस्टेक हो गई हो, वैसे कोई गलत नहीं बताया, बिल्कुल सही आंसर किया है। ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर 1 पे देखें, डैश रोजमर्रा की वस्तुओं को एकास्त लाकर, एक साथ लाकर लिखा है, एक साथ लाकर आईओटी को सशक्त बनाता है, कौन सा इसमें सही आंसर है। 4.1 तो इसमें आपका कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन पढ़ लें, कैपेसिटी, प्रॉक्सिमिटी, सुरक्षा, लॉगिंग, इंटेलिजेंट ट्रांसपोर्ट सर्विसेज, ये तो फुल फॉर्म लग रही है किसी की। मेथड, कनेक्टिविटी, रैम मेमोरी, एटमेगा, ये तो प्रोटोकॉल है। आत्म जागरूकता, बैंडविड्थ, प्रेजेंटेशन, आईओटी लेवल और हेट्रोजिनिटी। अब इसमें क्वेश्चन नंबर पढ़े कि पहला क्या है, डैश रोजमर्रा की वस्तुओं को एक साथ लाकर आईओटी को सशक्त बनाता है, तो इसका चला जाएगा आपका कनेक्टिविटी। 4.1 में आप फिल करेंगे एफ, ठीक है, मिलाते चलें साथ साथ। 4.2 पे है आईओटी में डैश प्रमुख विशेषताओं में से एक के रूप में उपकरणों के विभिन्न हार्डवेयर प्लेटफॉर्म और नेटवर्क होते हैं। इसका क्या आंसर हो जाएगा, तो इसको मिलाएंगे आप हेट्रोजिनिटी पे, 4.2 एम पे मिला दें आप। 4.3 आईओटी उपकरण स्वाभाविक रूप से डैश खतरों के प्रति संवेदनशील होते हैं। 4.3 का आप किस पे मिलाएंगे, तो सुरक्षा यानी सिक्योरिटी के प्रति संवेदनशील होते हैं, इसको आप मिला देंगे ऑप्शन नंबर बी पे। 4.3 का आप बिल्कुल सही कर सकते हैं बी। 4.4 पे है सेलुलर नेटवर्क में डैश महंगा है, खासकर कई आईओटी उपकरण के साथ। 4.4 का क्या हो जाएगा, तो इसमें आप करेंगे क्या, बैंडविड्थ, इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जे पे लिखा है, तो 4.4 का आपका जे सही आंसर हो जाएगा। आपको दिख रहा होगा, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बाद में आप मिला लें। 4.5 डैश धातुओं का पता लगाता है, लेकिन इसके साथ ही यह रेजिन तरल पदार्थ का भी पता लगा सकता है। 4.5 का आंसर क्या हो जाएगा, कैपेसिटी प्रॉक्सिमिटी, यानी ऑप्शन नंबर ए आप लगाएं 5 पे, ठीक है जी, 5 पे ए लगाएं। गेटवे सॉफ्टवेयर डैश को संभालने के लिए पर्याप्त स्मार्ट होना चाहिए। 4.6, 4.6 पे क्या आएगा, तो इसमें कौन सा लग रहा है, लॉगिंग इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, लॉगिंग लिख रहा है सी नंबर पे, इसका सही आंसर है लॉगिंग। आईओटी 4.7 में है, ये हो गया। आईटीएस का पूर्ण रूप क्या है, इंटेलिजेंस ट्रांसपोर्ट सर्विस हो जाएगा क्या, यही हो जाएगा इसका फुल फॉर्म है ना, आईटीएस 4.7 का डी, बिल्कुल मैंने बताया था ये फुल फॉर्म है, तो फुल फॉर्म एम मैचिंग में दे देता है, एक फुल फॉर्म जरूर दे देता था पहले, और फिल इन द ब्लैंक्स में भी, एमसीक्यू में भी दे देता, ट्रू फॉल्स में पूछ लेता है कि ये ट्रू है या फॉल्स है इसकी फुल फॉर्म, तो इस तरीके से पूछ लेता था। फुल फॉर्म काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो फुल फॉर्म की वीडियो कराई है उसको जरूर देख लें सभी एग्जाम से पहले, ठीक है। ये आई टी एस का हो गया है। 4.8 पे लिखा है क्लाइंट से एक अनुरोध मूल रूप से डैश से बना होता है। 4.8 का क्या आंसर होगा, तो इसमें आप देख लें ये हो जाएगा मेथड, ठीक है, ऑप्शन नंबर ई पे मेथड लिखा है, तो आप इसको मिला लें। 4.8 का हो जाएगा आपका मेथड। 4.10 लास्ट क्वेश्चन है, नहीं 9 भी बचा है। सामान्य प्रायोजन मेमोरी को डैश कहा जाता है। 4.9, इसका तो रैम हो जाना चाहिए, रैम देखिए लिखा है क्या, रैम मेमोरी जी पे मिला दें इसको, ठीक है, रैम।
रैम आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जी इसका सही आंसर होने वाला है। और टेन पे लिखा है डैश माइक्रो कंट्रोलर है जो आर्डिनो यूएनओ में प्रयोग किया जाता है, एटमेगा तीन सौ अट्ठाईस पी। और पी का मतलब क्या होता है तीन सौ अट्ठाईस पी में भाई? पी का मतलब क्या होता है तीन सौ अट्ठाईस में पूछ सकता है एमसीक्यू में, फिर मत कंफ्यूज होना, जिसको पता है कमेंट बॉक्स में लिख दे पी का मतलब क्या होता है। तो ये आपके मैचिंग हो गए, sorry fill in the blanks हो गए। कितना स्कोर बनाया आपका टोटल मिला के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें सभी बच्चे कि आप चालीस में से लगभग कितने, मेरे हिसाब से इसमें आप तीस प्लस लेकर आ सकते हैं आसानी से, कोई इशू नहीं है। पैंतीस प्लस भी ला सकते हैं, लेकिन एवरेज बच्चा भी तीस प्लस इसमें स्कोर कर सकता था। ठीक है, आपका क्या स्कोर रहा कमेंट बॉक्स में सभी कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे, वीडियो मिस ना कर सकें। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले सेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।